नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आप जनरल स्टडी पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। ये सभी एस्पेक्ट्स हम शामिल करेंगे इस आर्टिकल के डिस्कशन में। सबसे पहले तो हम बात करते हैं इंट्रोडक्शन की। शुरुआत में राइटर कहते हैं, हमारे देश में देखो 12 लाख के आसपास एनजीओज ऐसे हैं जो एजुकेशन की क्वालिटी को इम्प्रूव करने की दिशा में काम कर रहे हैं। इन एनजीओज के जो वर्कर्स हैं, या तो वो डायरेक्ट टीचिंग में लगे हुए हैं, पढ़ाते हैं बच्चों को, या फिर इन एनजीओज के वर्कर्स टीचर्स के लिए वर्कशॉप्स को ऑर्गेनाइज करते हैं, पेडागोजी पर ध्यान देते हैं, मतलब टीचर्स को नए नए टीचिंग मेथड्स के बारे में बताया जाता है ताकि टीचर्स ज़्यादा बेहतर ढंग से, इफ़ेक्टिव तरीकों से बच्चों को पढ़ा सकें और लर्निंग आउटकम इम्प्रूव हो। ज़्यादातर एनजीओज़ का ये मानना है कि हमारे एनजीओ के जो वर्कर हैं वो एजुकेशन सिस्टम को इम्प्रूव करने की दिशा में एक कैटलिस्ट का काम कर रहे हैं, बड़ा इन्फ्लुएंस डाल रहे हैं देश के एजुकेशन सिस्टम पर। और काफ़ी सारे रीजंस के कारण ये भी माना जाता है ये जो एनजीओ वर्कर्स हैं ये ज़्यादा इफेक्टिव हैं as comparison to government employees. But देखो, एक बड़ा क्वेश्चन ये इमर्ज होकर आता है, अगर ये NGO workers significant role play कर रहे हैं सीपीडीटी में, सीपीडीटी का क्या मतलब है? सीपीडीटी का मतलब है continuous professional development of teachers. अगर सीपीडीटी में ये एनजीओ वर्कर्स बड़ा रोल प्ले कर रहे हैं तो क्या इसके लिए ये एनजीओ वर्कर्स तैयार हैं? अगर ये क्वालिटी, एजुकेशन की क्वालिटी को इंप्रूव करने की दिशा में काम कर रहे हैं तो क्या इन एनजीओ वर्कर्स को पता है कि क्वालिटी एजुकेशन होती क्या है? क्या मतलब है क्वालिटी एजुकेशन का? हम डिफाइन करने की कोशिश करते हैं कि क्वालिटी ऑफ एजुकेशन का मतलब क्या है। देखो, हमारे देश में आज की सिचुएशन में ज़्यादातर स्कूलों की परफॉर्मेंस अगर मार्क्स के हिसाब से अच्छी है तो ये मान लिया जाता है स्कूल में पढ़ाई अच्छी होती है। बट अगर क्या करिकुलम यानी सिलेबस बिल्कुल अलग है और इन जनरल लाइफ से कोई रेलेवेंस नहीं है सिलेबस की, तो क्या उसको क्वालिटी एजुकेशन मानी जाएगी? मतलब एग्जाम में स्कोर अच्छा आ रहा है किसी स्कूल का, बट सिलेबस का कोई लेना देना ही नहीं है लाइफ से, तो क्या उसको हम क्वालिटी एजुकेशन मानेंगे? नहीं मानेंगे। दूसरा, मान लीजिए अगर किसी स्कूल की परफॉर्मेंस अच्छी है बट टीचर्स वहां पर डरा धमका के स्टूडेंट से काम करवा रहे हैं, पूरा बच्चों पर बर्डन डाल रहे हैं, स्ट्रेस डाल रहे हैं, और इसके बाद बच्चों की जो परफॉर्मेंस है वो इंप्रूव हो रही है, तो क्या इसे आप क्वालिटी एजुकेशन कहोगे? इसका आंसर भी है नो।
मतलब अगर हमें क्वालिटी ऑफ एजुकेशन को डिफाइन करना है तो हमें इन दो फैक्टर्स पर भी फोकस करना होगा कि करिकुलम जो है वो अप्रोप्रिएट हो, मतलब सिलेबस में ऐसी चीज़ें ना हो जिनका कोई यूज़ हो ही ना लाइफ में। नेक्स्ट नेक्स्ट पेडागोजी। पेडागोजी मतलब टीचिंग मेथड। टीचिंग मेथड भी अप्रोप्रिएट होना चाहिए। लेकिन अब फिर से क्वेश्चन खड़ा हो जाता है कि भैया बताओ तो सही, टीचिंग मेथड कैसा होना चाहिए या फिर सिलेबस कैसा होना चाहिए। अब इन दो क्वेश्चंस का आंसर हमें मिलता है वेरियस गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट्स से। गवर्नमेंट ने इस संदर्भ में काफ़ी डॉक्यूमेंट्स जारी किए हैं, जैसे नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2005 यानी NCF, right of children to free and compulsory education act 2009 RTE, national curriculum framework for teacher education 2009 NCFTE, सबसे लास्ट में हाल ही में जो रिलीज की गई सरकार के द्वारा नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020। फ्यूचर में देखो ये दो डॉक्यूमेंट्स हैं, एनसीएफ और एनसीएफटीई, इनमें बदलाव देखने को मिल सकता है, बट नए जो डॉक्यूमेंट्स आएंगे वो पुराने डॉक्यूमेंट्स से बहुत ज़्यादा अलग नहीं होंगे। तो ये सेफली एज्यूम किया जा सकता है जो भी एनजीओ वर्कर एजुकेशन की क्वालिटी को इंप्रूव करने के क्षेत्र में काम कर रहा है उसको इन चार डॉक्यूमेंट्स के बारे में पता होना चाहिए, भली भांति से परिचित होना चाहिए वो एनजीओ वर्कर जो क्वालिटी ऑफ एजुकेशन को इंप्रूव करने की दिशा में काम कर रहा है। बट देखो अब इन डॉक्यूमेंट्स को अगर हम एनालाइज करें, इन डॉक्यूमेंट्स के अंदर क्या-क्या दिया हुआ है क्वालिटी ऑफ एजुकेशन से संबंधित या फिर पेडागोजी से संबंधित। पेडागोजी मतलब teaching method. Right to education act के सेक्शन 29 ई में ये लिखा हुआ है, learning through activities, discovery and exploration in a child friendly and child concentrated manner. तो एनजीओ वर्कर जो एजुकेशन की क्वालिटी को इंप्रूव करने में लगा हुआ है उसे पता होना चाहिए कि डिस्कवरी का क्या मतलब है, कैसे बच्चा सीख सकता है डिस्कवरी की सहायता से, और क्या डिस्कवरी मेथड की कोई लिमिटेशन है टीचिंग मेथड में। इसके साथ साथ एनसीएफ में भी ये रिकमेंड किया जाता है। एनसीएफ का क्या मतलब है? नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2005। एनसीएफ में बच्चों को सिखाने के लिए कंस्ट्रक्टिविस्ट पेडागोजी को एडवोकेट किया जाता है। तो एनजीओ वर्कर्स को यह भी पता होना चाहिए कंस्ट्रक्टिविस्ट पेडागोजी से क्या मतलब है। इसके बाद अगर हम बात करें नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 की, जिसे कुछ ही दिनों पहले रिलीज किया गया था, इसमें पैराग्राफ 4.33 में यह कहा जाता है कुछ सब्जेक्ट्स, स्किल या फिर कैपेसिटीज सभी स्टूडेंट्स को सीखनी चाहिए, ताकि सभी students good, successful, innovative, adaptable और प्रोडक्टिव ह्यूमन बींग्स बन सकें इस तेजी से बदलते हुए संसार में। कौन सी ऐसी स्किल्स हैं जो सभी स्टूडेंट्स को सीखनी चाहिए? Scientific temper and evidence based thinking, creativity and innovativeness, sense of aesthetics and art, oral and written communication, health and nutrition, physical education, fitness, wellness and sports, collaboration and teamwork, problem solving and logical reasoning, vocational exposure and skills, digital literacy, coding, computational thinking, ethical and moral reasoning, knowledge and practice of human and constitutional values, gender sensitivity, fundamental duties, citizenship skills and values. इन सब वैल्यूज़ की बात की जाती है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 में। इन वैल्यूज़ को सभी स्टूडेंट्स को सीखना चाहिए। इसके बाद राइटर बोलते हैं, अब देखो जो एनजीओ वर्कर एजुकेशन की क्वालिटी को इंप्रूव करने में लगे हुए हैं, उन्हें इन सब का मतलब पता होना चाहिए। कैसे बच्चों में ये सब वैल्यूज इनकलकेट की जा सकती हैं, ये तो तभी होगा ना जब वर्कर्स को इन सब का मतलब पता होगा। अब क्वेश्चन ये भी उठता है, क्या ये जो वैल्यूज हैं एनईपी में, ये आपस में कंसिस्टेंट हैं? ऐसा तो नहीं कहीं एक वैल्यू दूसरी वैल्यू से कॉन्ट्राडिक्ट करती हो। और उससे भी ज़्यादा एनईपी में क्वालिटी एजुकेशन की ये जो कैरेक्टरिस्टिक्स दिए हुए हैं, क्या ये वैल्यूज, ये कैरेक्टरिस्टिक्स दूसरे document for example national curriculum framework उनके साथ कंपेटेबल हैं, उनके साथ कंसिस्टेंट हैं या फिर नहीं हैं? और क्या ये सारी जो वैल्यूज हैं जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में दी हुई हैं, क्या ये सारी वैल्यूज इक्वली इंपॉर्टेंट हैं या फिर कुछ वैल्यूज की जो वेटेज हैं ज़्यादा है as compare to other values? Question पूछा जाता है, अगर देखो कुछ स्कूल ऐसे बच्चे प्रोड्यूस करते हैं जो हाईली सक्सेसफुल हैं, इनोवेटिव हैं, एडेप्टेबल हैं, प्रोडक्टिव हैं, एक्सट्रीमली कॉम्पिटिटिव हैं, बट अनकेयरिंग हैं, बेपरवाह हैं दूसरे लोगों के प्रति, क्या ऐसे बच्चे किसी स्कूल के द्वारा प्रोड्यूस किए जाएंगे तो क्या ये एक्सेप्टेबल है? नहीं, बिल्कुल एक्सेप्टेबल नहीं है। तो क्या फिर ऐसी एजुकेशन को क्वालिटी एजुकेशन माना जाएगा? नहीं माना जाएगा। तो ये सारे एग्जाम्पल्स देकर राइटर ये कहना चाहते हैं, देखो एजुकेशन की क्वालिटी को इंप्रूव करना ये एक सिंपल टास्क नहीं है। सिर्फ हार्डवर्क से या फिर चाहने से, टीचर्स के साथ इंटरेक्शन से कुछ नहीं होगा। अगर आप वास्तव में एजुकेशन की क्वालिटी को इंप्रूव करना चाहते हो तो कुछ जो हमने ये क्वेश्चंस डिस्कस किए इस आर्टिकल में, उन क्वेश्चंस का आंसर पता होना चाहिए उन लोगों को जो एजुकेशन की क्वालिटी को इंप्रूव करने की दिशा में काम कर रहे हैं। सिंपली इन डॉक्यूमेंट्स को पढ़ने से भी काम नहीं चलेगा। राइटर कहते हैं वैसे तो देखो बहुत सारे एनजीओ वर्कर्स ऐसे होंगे उन्होंने ये डॉक्यूमेंट्स पढ़े भी नहीं होंगे, हो सकता है कुछ ऐसे भी हों जिनको इन डॉक्यूमेंट्स के बारे में पता भी ना हो, बट सिर्फ पढ़ने से डॉक्यूमेंट्स को काम नहीं चलेगा। जो हमने ये क्वेश्चंस डिस्कस किए, इस जैसे बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जिनका पहले आंसर फाइंड आउट करना जरूरी है। इनके आंसर से एनजीओ वर्कर्स भली भांति से परिचित होने चाहिए, तब वो एजुकेशन की क्वालिटी को इंप्रूव करने की दिशा में काम करेंगे, ज़्यादा अच्छा होगा। मतलब ये जो एनजीओ वर्कर्स हैं ये टीचर्स की कैपेबिलिटी को इंप्रूव कर रहे हैं, बट पहले इन एनजीओ वर्कर्स की क्वालिटी इंप्रूव होनी चाहिए, इन एनजीओ वर्कर्स की पहले कैपेसिटी बिल्डिंग होनी चाहिए। अफसोस ये है कि यूनिवर्सिटीज़ में ऐसा कोई कोर्स भी नहीं है कि इन एनजीओ वर्कर्स की पहले कैपेसिटी बिल्डिंग हो उसके।
इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.